दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे एक्सेल के Lookup Function के बारे में। Lookup Function क्या होता है, इसका यूज़ क्यों करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आपके पहले से प्रोफार्मा बनाए गए हैं। इस प्रोफार्मा में हम किसी भी वैल्यू को देकर और किसी भी नेम को, फादर नेम या अदर फील्ड को हम चेक कर सकते हैं, उसे देख सकते हैं। यानी जैसे आप ये चाहते हैं कि आप रोल नंबर दें और कैंडिडेट का name, father name, date of birth या मोबाइल नंबर, इनमें से कोई भी एक चीज़ आपको शो कर दे, दिखा दे, तो उसके लिए हम लोग Lookup का यूज़ करते हैं। या दूसरा, अगर आप ये चाहते हैं कि आप मोबाइल नंबर लिखें तो कैंडिडेट का रोल नंबर या स्टूडेंट नेम या फादर नेम ये शो कर दे, तो इसके लिए हम Lookup का यूज़ करते हैं। Lookup कभी भी आपका दोनों तरफ आपका वर्क करता है, मतलब लेफ्ट टू राइट आपका ये चलता है, प्लस राइट टू आपका लेफ्ट भी चलता है। यानी अगर किसी वैल्यू को आप लेफ्ट से देते हैं कि लेफ्ट से किसी रोल नंबर को आप दें तो आगे की तरफ इधर की तरफ ढूंढ दें, तो यहाँ पर देखिए आपको एरो बना के दिखाया गया है, यानी ये लेफ्ट टू राइट आपको सर्च कर देगा। इसका मतलब आप रोल नंबर लिखते हैं तो आपके name, father name, mother name या अदर जो भी आगे दिए गए हैं इसको आप सर्च कर कर इससे देख सकते हैं। लेकिन वही अगर आप चाहते हैं कि मोबाइल नंबर दें और मोबाइल नंबर देने के बाद आपका current status, date of admission, father name, mother name इत्यादि जो भी ये शो करे, तो ये आपका राइट टू लेफ्ट भी वर्क करता है। तो Lookup आपको लेफ्ट टू राइट की तरफ भी जाता है और राइट टू लेफ्ट की तरफ भी जाता है। इसके अलावा इसमें आपको किसी भी डेटा को सजाने की ज़रूरत नहीं होती है, यानी आप किसी भी वैल्यू को सजाना चाहते हैं, जैसे आपके ये नेम है तो नेम को ए टू जेड सजाने की ज़रूरत नहीं है। आपको ये ध्यान देना है कि जिस चीज़ को आप लिख रहे हैं ये ए से जेड फॉर्मेट में बस होना चाहिए। यानी आपका जैसे इकसठ बासठ तिरसठ ये आपका सीरियल वाइज है, तो जिस चीज़ को आप टाइप करेंगे वो सीरियल वाइज होना चाहिए। बाकी अदर जो आगे का नेम फादर है वो सीरियल वाइज होने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इसमें आपको ये ध्यान देना है कि ये आपका lookup left to right search करता है plus right to left search करता है। इसके साथ साथ जो चीज़ आप टाइप करते हैं उसे ए टू जेड सजाने की ज़रूरत होती है, जो मैटर आप टाइप करेंगे उसे ए टू जेड सजाएंगे। तो आइए इसे एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। जब इतने बड़े फॉर्मेट हैं तो इसके लिए नीचे हमने एक फॉर्मेट बना रखा है कि क्या आपको लिखना है। जैसे सपोज आपको यहाँ पर कोई वैल्यू टाइप करेंगे, यानी कैंडिडेट का रोल नंबर यहाँ पर हम टाइप करेंगे तो हमें क्या क्या दिखाए, स्टूडेंट का नाम यहाँ पर आपका शो कर दे, उसका फादर नेम आ जाए, कोर्स आ जाए और मोबाइल नंबर आ जाए। तो आपको ये चार चीज़ चाहिए तो चारों जगह आपको फार्मूला लगाना पड़ेगा। और टाइप क्या करेंगे तो यहाँ पर आपको रोल नंबर टाइप करना है। तो इस एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। हमें पहले क्या जानना है, स्टूडेंट नेम। तो स्टूडेंट नेम जानने के लिए हम यहाँ पर Lookup चलाएंगे। इक्वल टू आप लिखते हैं, Lookup लिखते हैं। Lookup लिखने के बाद आपसे तीन चीज़ पूछता है। Lookup वैल्यू यानी वो वैल्यू जहाँ पर आप टाइप करेंगे तो उसे सेलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप कोई भी वैल्यू को टाइप करेंगे तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेते हैं कि यहाँ पर हम किसी वैल्यू को हम टाइप करेंगे, कामा लगाते हैं। फिर Lookup वेक्टर, Lookup वेक्टर का मतलब यहाँ जो वैल्यू टाइप करेंगे वो क्या टाइप करना होगा, तो हमें इनमें से कोई एक रोल नंबर टाइप करना है, तो हमें पूरे रोल नंबर को सेलेक्ट करना है, क्योंकि आप रोल नंबर कोई एक इसमें से टाइप करेंगे तो आप रोल नंबर को टाइप करेंगे तो ये आप सेलेक्ट कर लेते हैं, कामा लगाते हैं। फिर आपसे पूछता है कि यहाँ आप देखते हैं तो रिजल्ट वेक्टर पूछता है। रिजल्ट वेक्टर यानी आपको रिजल्ट क्या लाना है, आंसर क्या जानना है। तो हमें रिजल्ट में क्या जानना है, स्टूडेंट का नेम चाहिए, स्टूडेंट नेम पूरे को सेलेक्ट कर लेते हैं। इस तरीके से पूरे स्टूडेंट नेम को सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद आप एंटर बटन दबाते हैं। एंटर दबाते ही आप देखते हो तो यहाँ पर आपका एन ए आता है, नॉट अप्लीकेबल, यानी एरर मैसेज दे दिया। क्यों? आपने यहाँ पर कोई वैल्यू टाइप नहीं किया हुआ है। यहाँ पर हम किसी वैल्यू को टाइप करके चेक करते हैं, जैसे 107 टाइप करते हैं तो आपका जफरुद्दीन खान आना चाहिए, तो यहाँ पर हम 107 टाइप करते हैं और एंटर दबाते हैं। एंटर दबाते ही आप देखते हैं तो जफरुद्दीन खान आपको यहाँ पर शो कर दिया कि जफरुद्दीन खान आपका यहाँ पर है। दूसरा, अगर आपको 111 टाइप करते हैं तो मनोज कुमार दिखना चाहिए, तो 111 टाइप करते हैं, एंटर करते हैं तो आप देखते हैं तो मनोज कुमार टाइप होकर आ गया। यानी आप किसी भी वैल्यू को लिखकर और किसी दूसरे वैल्यू को यहाँ पर ढूंढ सकते हैं, सर्च कर सकते हैं। ये Lookup का काम होता है। तो आप अगर देखते हैं तो आपकी जो ये नाम है ये आप लेफ्ट से टाइप करते हैं तो राइट की वैल्यू आपको शो कर रहा है। दूसरा, अगर आपको फादर नेम चाहिए तो सेम वही फादर नेम के लिए आपको फार्मूला चलाना है, कोर्स और मोबाइल नंबर के लिए फार्मूला चलाना है। तो आइए इसे मैं एग्जांपल के साथ फिर समझाता हूँ। आप इक्वल टू दबाते हैं, इक्वल टू दबाने के बाद आप Lookup लिखते हैं, टैब दबाते हैं। इसका यहाँ पूछता है Lookup वैल्यू माने देखना क्या है, तो आप जो टाइप जहाँ करते हैं उस सेल को सेलेक्ट करते हैं कि यहाँ पर हम वैल्यू टाइप करेंगे, कामा ये जो चीज़ आप टाइप करते हैं वो कहाँ से आपको मिलना है, तो इस रोल नंबर में से किसी एक को आप लेंगे कि ये टोटल रोल नंबर में से कोई एक हम टाइप करेंगे, कामा। नेक्स्ट पूछता है रिजल्ट वेक्टर यानी आंसर आपको क्या जानना है, तो यहाँ पर हमें फादर नेम जानना है तो फादर नेम की पूरी सेल को सेलेक्ट कर लेते हैं और सेलेक्ट करने के बाद फिर इंटर हम दबाते हैं। इस तरीके से आपका ये भी वैल्यू सेव हो जाता है। और आप देखते हैं तो यहाँ दो जगह फार्मूला लग गया तो दोनों का आंसर ऑटोमेटिक चेंज होगा। यहाँ पर हम वैल्यू चेंज करके देखते हैं, 114 अगर आप टाइप करते हैं, एंटर दबाते हैं, 114 आप देखते हो तो ये आपकी राकेश शर्मा, राकेश शर्मा, श्री सुरेंद्र, श्री सुरेंद्र, ये ऑटोमेटिक सर्च करके लेते आता है। आप ये ध्यान दें यहाँ पर आपकी कलर हो जा रही है क्योंकि यहाँ पर हमने पहले से अप्लाई कर रखा है कंडीशनल फॉर्मेटिंग। तो पिछली वीडियो में हमने कंडीशनल फॉर्मेटिंग के बारे में डिटेल बता रखा है, तो आप पिछली वीडियो को आप देख लें, कंडीशनल फॉर्मेटिंग के बारे में डिटेल जानकारी लेना हो तो उस वीडियो को देखकर आप जानकारी ले सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों ये हमारा Lookup काम करता है। नेक्स्ट Lookup को मोबाइल नंबर लिखकर और इस तरीके से हम राइट टू लेफ्ट सर्च करके दिखाते हैं कि अगर आप मोबाइल नंबर टाइप करते हैं तो उस कंडीशन में आपको रोल नंबर या कोर्स या स्टूडेंट नेम जानना है तो कैसे आपको शो करेगा। तो उसके लिए नीचे एग्जांपल के साथ फिर फार्मूला अप्लाई करते हैं। इसके लिए यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ कि यहाँ पर मैं टाइप करूँगा, यहाँ मोबाइल नंबर टाइप करने के बाद आपका नेम आए या रोल नंबर आए तो यहाँ पर आपको फार्मूला लगाना है। तो सबसे पहले आप यहाँ इक्वल टू करते हैं और इक्वल टू करने के बाद आप यहाँ लगाते हैं Lookup. Lookup के बाद आपको पूछता है Lookup वैल्यू यानी कहाँ पर आप वैल्यू टाइप करेंगे। तो सपोज हम यहाँ पर मोबाइल नंबर टाइप करेंगे तो ये वाले सेल को लेते हैं जहाँ पर आपको टाइप करना होता है, कामा ये जो टाइप करेंगे वो क्या वैल्यू टाइप करना है, तो आप इस मोबाइल नंबर में से किसी एक को टाइप करेंगे तो आप टोटल मोबाइल नंबर को सेलेक्ट करते हैं कि इसमें से कोई एक को हमें टाइप करना है, कामा। इसका तो रिजल्ट वेक्टर पूछता है कि रिजल्ट में आपको क्या चाहिए, आपको स्टूडेंट नेम चाहिए तो आप स्टूडेंट नेम को सेलेक्ट कर लेते हैं, स्टूडेंट नेम टोटल आप सेलेक्ट करके एंटर दबाते हैं। आप देखते हैं तो यहाँ पर आपको एरर मैसेज देता है क्योंकि आपने यहाँ पर कोई नंबर टाइप नहीं किया हुआ है। तो इसके लिए अब यहाँ पर मोबाइल नंबर एक टाइप करना होता है। यहाँ पर मोबाइल नंबर या तो आप इसमें से कोई टाइप कर लें या इजकल टू बटन दबाएं और इजकल टू दबाकर किसी एक नंबर को यहाँ से सेलेक्ट कर लें तो बात वही हुई, यहाँ पर वैल्यू ऑटोमेटिक कॉल हो जाएगा, यानी जो ये लिखी हुई वैल्यू है सेम यही वैल्यू आ जाएगी। इंटर दबाते हैं इस तरीके से आप देखते हैं ये वैल्यू डायरेक्ट आ गई, लेकिन यहाँ पर आपका एरर दे रहा है। क्यों? कि हमने बताया कि जो वैल्यू आप टाइप करेंगे वो वैल्यू ए टू जेड में सजा होना चाहिए, यानी छोटे से बड़े क्रम में, तो ये आपकी वैल्यू सजी है नहीं, इस वजह से आपका आंसर नहीं आएगा। इसे हम पहले शार्ट करेंगे, इसको सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आप जाते हैं शार्ट एंड फिल्टर में और यहाँ से स्मॉल टू लार्ज आप शार्ट करते हैं। शार्ट में एक्सपेंड द सिलेक्शन करके शार्ट करा देंगे। अब इस तरीके से जब करते हैं तो आप ये ध्यान दें तो इधर के सीरियल नंबर आपकी और रोल नंबर आपकी चेंज हो गई, क्योंकि ये आपकी ए टू जेड में पहले अरेंज था, अब यहाँ पर ये ए टू जेड में अरेंज हो गया। अब इसकी आंसर आपकी गलत आएगी बट इसकी आंसर आपकी सही आएगी। अब इसके बाद आप अगर नीचे चेक करते हैं तो जो वैल्यू आप यहाँ लिखते हैं, यहाँ पर देखिए आपका ज्योति सिंह इस नंबर पे दिखा रहा है। तो आप इजकल टू दबाते हैं और ये नंबर अगर लेते हैं, इंटर करते हैं तो आप देखते हैं कि अनिल यादव है। 8977 पर 8977 पर आप चेक करते हैं तो देखिए अनिल यादव आपको शो कर रहा है। तो इस तरीके से दोस्तों Lookup का यूज़ करते हैं, जो कि Lookup किसी भी वैल्यू को लेफ्ट टू राइट और राइट टू लेफ्ट दोनों तरफ सर्च कर, करता है। शर्त इसमें यह है कि जो वैल्यू हम टाइप करते हैं वो वैल्यू टाइप करते समय ए टू जेड में अरेंज होना चाहिए। अगर वो अरेंज नहीं रहेगा तो आपका आंसर गलत बताएगा। अगर आपको रोल नंबर को अरेंज कर देते हैं तो रोल नंबर के हिसाब से ये सही बताता है, अगर मोबाइल को करते हैं तो इसके हिसाब से ये सही बताता है। तो आपने इस वीडियो में देखा कि ये दोनों तरफ से वैल्यू को सर्च कर रहा है, लेफ्ट टू राइट और राइट टू लेफ्ट। इसके बाद इसी की दूसरी और तीसरी हमारी जो फार्मूला है वो आपकी होती है VLookup और H lookup. V lookup H lookup क्या होता है कि अगर आपका डेटा हॉरिजॉन्टल होता है तो उस पर हम VLookup चलाते हैं। इसमें भी आपकी वैल्यू को सर्च की जाती है, लेकिन इसमें क्या होता है कि जो वैल्यू सर्च करता है उस वैल्यू को अरेंज करने की ज़रूरत नहीं होती, यानी ए टू जेड में सजाने की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे ऊपर में हमने रोल नंबर को टाइप किया तो ए टू जेड में इसको सजा दिया, या मोबाइल नंबर को टाइप किया तो ए टू जेड में सजा दिया। ये आपका जो हॉरिजॉन्टल है ये क्या काम करेगा कि आपके वैल्यू को लेफ्ट टू राइट ही बस सर्च करेगा, यानी आप अगर रोल नंबर लिखते हैं तो रोल नंबर के आगे name, father, date of admission और मोबाइल नंबर आगे की तरफ ढूंढ कर बताएगा। लेकिन आप ये चाहेंगे कि मोबाइल नंबर लिखें और वो इधर रोल नंबर दिखाए या कोर्स दिखाए तो ये आपका शो नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि ये आपका VLookup इस पर वर्क नहीं करता है। तो आइए इसे एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। सपोज हमें यहाँ पर टाइप करना है रोल नंबर, कि आप रोल नंबर टाइप करें तो आपका जो नेम है, फादर नेम है या एडमिशन या मोबाइल नंबर ये शो करे। तो उसके लिए हम यहाँ पर सबसे पहले लिख देते हैं कि यहाँ पर हमें टाइप करना है। नेक्स्ट यहाँ पर क्या आपको पता करना है, तो सपोज स्टूडेंट का नेम जानना, तो यहाँ स्टूडेंट नेम लिख देते हैं। इसके बाद आपको मोबाइल नंबर सपोज जाना, तो यहाँ पर आप मोबाइल लिख देते हैं।
अब यहाँ पर आप फार्मूला चलाते हैं। फार्मूला के लिए आप ध्यान दें, अगर डाटा हॉरिजॉन्टल है तो VLookup आप चलाएंगे, अगर डाटा वर्टिकल है तो HLookup चलाएंगे। अब ये कैसे पता चलेगा कि डेटा हॉरिजॉन्टल है या वर्टिकल? तो अगर आपका serial number, course, roll number एक रो में इस तरीके से आपको मिलेगा किसी का डेटा, तो ये डेटा हमारा जो लिखा हुआ ये हॉरिजॉन्टल होता है। हॉरिजॉन्टल डेटा इसको बोलते हैं। आप अपने दिमाग में इसको बैठा, बैठा लें कि इस टाइप का जो भी डेटा आपका लिखा होगा तो इसे हम लोग हॉरिजॉन्टल डेटा बोलेंगे। वर्टिकल डेटा, इस डेटा को वर्टिकल करने के लिए इसे मैं कॉपी करता हूँ, कंट्रोल सी से कॉपी करते हैं, नीचे आते हैं। नीचे आने के बाद आप यहाँ पर कहीं भी एक सेल को सेलेक्ट करके राइट क्लिक करते हैं, पेस्ट स्पेशल करते हैं और पेस्ट स्पेशल करने के बाद यहाँ से आप ट्रांसपोज को सेलेक्ट करते हैं, उसके बाद ओके करते हैं। जब ट्रांसपोज लेकर ओके करते हैं तो आप ये ध्यान देते हैं तो serial number, course, roll number ये आपकी इस तरीके से बन गई। यानी जब ऊपर से नीचे डेटा पूरा अरेंज होगा तो इसे हम वर्टिकल डेटा बोलते हैं। इस तरीके से आप ध्यान दें तो एक आदमी का इन्फॉर्मेशन इस तरीके से आपको शो कर रहा है, या हमारी वर्टिकली डेटा इस तरीके से पेस्ट होकर आपको दिख रहा है। तो ये हमारा वर्टिकल डेटा है ऊपर से नीचे, और ये आपकी हॉरिजॉन्टल डेटा है लेफ्ट टू राइट। तो ये हॉरिजॉन्टल डेटा है तो इस पर आपको क्या लगाना है, VLookup. और अगर डाटा वर्टिकल है तो उस पर क्या लगाना है, HLookup. तो यहाँ पर हम पहले VLookup को जानेंगे। यहाँ पर आपको टाइप करना है, आपको जानना है क्या स्टूडेंट नेम और मोबाइल नंबर। तो यहाँ पर और यहाँ फार्मूला लगेगा, यानी जो चीज़ आपको जानना होता है वहाँ पर आपको फार्मूला लगाना होता है। तो यहाँ पर आप इक्वल टू लगाते हैं और इक्वल टू लगाने के बाद आप लिखते हैं VLookup, V L type करते ही नीचे आ गया तो इसको आप टैब बटन दबा देते हैं, टैब दबाते ही पूरा वैल्यू आपका आ जाता है। अब यहाँ पर आपको पूछता है lookup वैल्यू, यानी आप वैल्यू जो टाइप करेंगे वहाँ कहाँ टाइप करेंगे, तो यहाँ टाइप करेंगे, इसको सेलेक्ट करते हैं, कामा लगाते हैं। यहाँ टेबल एरे पूछता है, टेबल एरे माने यहाँ पर हम रोल नंबर टाइप करना चाह रहे हो तो आपका रोल नंबर पूरा सेलेक्ट करेंगे। इसके साथ साथ आपको आंसर क्या जानना है, तो हमें स्टूडेंट का नेम जानना है तो आप roll number plus student name दोनों को सेलेक्ट कर लेते हैं। आप दोनों को सेलेक्ट करेंगे तो इसका आंसर आपको बताएगा। इसका कामा लगाते हैं, फिर आपसे कॉलम नंबर पूछता है, कॉलम इंडेक्स नंबर, यानी आपके किस में से आंसर आपको जानना। तो ये आपकी पहली कॉलम हो गई जो आप पहला सेलेक्ट किए, ये दूसरी कॉलम है दूसरा। आप यहाँ पर कॉलम इंडेक्स नंबर टू लिखते हैं, कामा लगाते हैं। इसका रेंज में आपका अप्रॉक्स पूछता है और फॉल्स में एग्जैक्ट पूछता है, यानी लमसम में आपको आंसर जानना है या एकदम एग्जैक्ट जानना है। तो हमें एग्जैक्ट को लेना होता है, एग्जैक्ट को टैब दबाते हैं तो वो आपका फॉल्स लिख कर आ जाता है। इसके बाद आप एंटर बटन दबा देते हैं। एंटर दबाते ही आपका यहाँ पर एरर देता है, चूँकि आपने यहाँ पर कोई वैल्यू टाइप नहीं किया है तो यहाँ पर आप किसी भी वैल्यू को इसमें से टाइप करते हैं। सपोज 65 आप टाइप करते हैं तो 65 पर आपका वीरनाथ है तो 65 पर आप देखते हैं वीरनाथ आपको शो कर दिया। इसके बाद यहाँ पर किसी वैल्यू को आप चेक कर सकते हैं, 61 को टाइप करके देख लें, 61 पर आपका शीला है।
ये वैल्यू आपकी ए टू जेड अरेंज रहे चाहे ना रहे, आंसर आपका एकदम सही बताएगा। जैसे सपोज अगर ए इसको हम अरेंज कर लेते हैं, शार्ट करा देते हैं, इसको मैं शार्ट कराता हूँ, ए टू जेड शार्ट करा देता हूँ। आप देखते हैं तो चौंसठ, अड़सठ, छाछठ, बासठ ये ऊपर नीचे हो गया। लेकिन यहाँ पर जब भी आप वैल्यू देंगे सिक्सटी वन है तो सिक्सटी वन पर देखिए शीला गुप्ता ही आपको शो कर रहा है। आप यहाँ पर सिक्सटी एट करते हैं तो सिक्सटी एट पर आपका अविनाश कुमार है तो सिक्सटी एट पर देखते हैं अविनाश कुमार। यानी आप अगर जब भी VLookup चलाते हैं तो VLookup में आपके इस टाइप किए गए वैल्यू को अरेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है या किसी भी वैल्यू को अरेंज करने की ज़रूरत नहीं होती। सेम उसी तरीके से अगर आपको मोबाइल नंबर जानना है तो यहाँ पर आप सेम उसी तरीके से आप फार्मूला अप्लाई करते हैं। इसके लिए आप इक्वल टू दबाते हैं, इक्वल टू दबाकर Lookup लगाते हैं, जो कि आपके VLookup लगानी है तो VLookup टाइप करके टैब लगाते हैं। यहाँ पर आपसे Lookup वैल्यू पूछ रहे हैं, यानी वैल्यू आपने क्या टाइप करना है, कहाँ टाइप करना है। तो यहाँ पर आपको वैल्यू टाइप करना है, इसे सेलेक्ट करते हैं कामा, ये वैल्यू आप जो टाइप करेंगे कहाँ से मिलेगा, तो इसमें से मिलेगा। प्लस आपके आंसर वाली, आंसर मोबाइल नंबर तक जाना तो मोबाइल नंबर तक आप सेलेक्ट करते हैं, सेलेक्ट करने के बाद कामा लगाते हैं। यहाँ पर आपको कॉलम में इंडेक्स नंबर पूछता है, यानी आंसर वाला कॉलम। तो जो वैल्यू जहाँ से सेलेक्ट करते हैं वो पहला कॉलम होता है, फिर अगला दूसरा, फिर तीसरा, चौथा, पांचवा, यानी ये आपकी कॉलम नंबर पाँच हो गई। तो आप पाँच लिखते हैं, कामा लगाते हैं। इसका बाद आपको एग्जैक्ट मैच कराना है या अप्रॉक्स कराना, तो एग्जैक्ट मैच आप लेते हैं, इसका बाद एंटर दबाते हैं। तो इस तरीके से आप देखते हैं तो यहाँ पर मोबाइल नंबर भी आपकी कॉल होकर आ गई। आप जब भी किसी वैल्यू को यहाँ सेलेक्ट करेंगे, 67 सेलेक्ट करेंगे तो ये दोनों वैल्यू आपको दिखाएगा। 67 पर राजा है प्लस आपकी eight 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 four seven है, तो आप यहाँ चेक करते हैं 67, ये 67 पर राजा और मोबाइल नंबर अगर देखते हैं तो 8847। तो दोस्तों इस तरीके से हमारा VLookup यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट इस डेटा पर हम यूज़ करेंगे HLookup। HLookup use करने के लिए डेटा को पहले वर्टिकल होना ज़रूरी है। इसको हम कॉपी करते हैं कंट्रोल सी से। कंट्रोल सी से कॉपी करने के बाद आगे सेल में इसको मैं पेस्ट करता हूँ। पेस्ट करने के लिए आप किसी एक सेल को सेलेक्ट करते हैं, राइट क्लिक करते हैं, इसमें पेस्ट स्पेशल पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर आप ट्रांसपोज पर क्लिक करके ओके करते हैं तो ये वैल्यू आपके ट्रांसपोज में इस तरीके से पेस्ट हो जाती है। ये डेटा जब ऊपर से नीचे की तरफ आप लिखते हैं तो ये डेटा हमारी वर्टिकल होती है, और वर्टिकल जब भी होती है तो इस पर हम HLookup लगाते हैं। HLookup लगाने के लिए आपको सेम वही प्रोफार्मा जो हमने पीछे बता रखा है, VLookup में जो बताया सेम उसी तरह से आपको अप्लाई करना है। सपोज यहाँ पर आपको वैल्यू टाइप करना है तो यहाँ पर आप लिख देते हैं टाइप। अब आपको यहाँ जानना क्या है तो आपको नेम जानना है तो नेम आप लिखेंगे। इसका बाद क्या चाहिए तो नीचे आपको चाहिए सपोज आपको डेट ऑफ एडमिशन या फादर नेम, तो यहाँ पर आप फादर टाइप कर दें। यानी आप यहाँ टाइप करेंगे, क्या टाइप करेंगे तो इसमें से अगर आप सीरियल नंबर कोई एक टाइप करेंगे तो आपको ये ऊपर से नीचे ही ध्यान दीजिए कि आपको आंसर देगा। यानी आप सीरियल नंबर टाइप करेंगे तो नीचे की तरफ का जो वैल्यू आपको जानना वो जान सकते हैं। अगर आप यहाँ पर रोल नंबर टाइप करते हैं तो वो नीचे की तरफ वैल्यू जान सकते हैं। रोल नंबर टाइप करके ऊपर की वैल्यू को आप नहीं जान सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे HLookup, तो यहाँ इक्वल टू दबाते हैं, HLookup लिखते हैं, टैब दबाते हैं। यहाँ पर आपके Lookup वैल्यू पूछ रहा है, Lookup वैल्यू यानी कहाँ आपको टाइप करना है, तो यहाँ पर आप टाइप करेंगे, उसको सेलेक्ट करते हैं कामा।
ये जो टाइप करेंगे क्या होगा, तो सपोज हम सीरियल नंबर कोई एक टाइप करेंगे तो जो सीरियल नंबर आप सीरियल नंबर को सेलेक्ट कर लेंगे, प्लस आंसर क्या जानना है तो स्टूडेंट का नेम जानना है तो स्टूडेंट का नेम तक सेलेक्ट करेंगे, कामा लगाते हैं। यहाँ पर आप देखते हैं तो रोल नंबर मांगता है, रोल नंबर ये आपका पट जो होता है ये रोल नंबर हो, माने सीरियल नंबर एक हो गया, कोर्स दो हो गया, रोल नंबर तीन हो गया, स्टूडेंट चार हो गया। यहाँ पर रोल नंबर आप चार लिखते हैं, कामा लगाते हैं, इसका बाद एग्जैक्ट मैच कराकर आप टैब लगाते हैं, उसका बाद एंटर दबाते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पर एन देखते हैं। यहाँ पर आप वैल्यू कोई भी एक सीरियल नंबर टाइप करें, सपोज आठ आपको देखना, आठ लिखकर एंटर दबाते हैं, आठ पर आपका अविनाश कुमार है तो आठ देखते हैं तो आठ पर अविनाश कुमार आपको सामने शो कर रहा है। इसका लाइन में मैं चेंज कर लेता हूँ, सेंटर कर लेता हूँ। तो इस तरीके से आप देखते हैं आठ लिखते हैं तो अविनाश कुमार शो कर दिया। उसे अगर दो लिखते हैं तो दो पर आपका चंद्रशेखर है, यहाँ पर आप दो टाइप करते हैं, एंटर दबाते हैं तो दो पर आप देखते हैं तो चंद्रशेखर आपको यहाँ दिखा रहा है कि चंद्रशेखर आपका तिवारी है। तो इस तरीके से हम VLookup और HLookup का यूज़ करते हैं। तो HLookup कभी भी ऊपर से नीचे की ओर ढूंढता है और VLookup जो होता है आपका लेफ्ट टू राइट की तरफ ढूंढता है। नेक्स्ट उसी तरह फादर नेम पर भी मैं दिखा देता हूँ, इसका इसके लिए आप इक्वल टू करते हैं, HLookup टाइप करते हैं, यहाँ पर पूछता है Lookup वैल्यू माने वैल्यू कहाँ टाइप करना है, जो टाइप करना है उसको सेलेक्ट करते हैं, कामा ये वैल्यू जो टाइप कर रहे हैं वो क्या टाइप कर रहे हैं तो सीरियल नंबर टाइप कर रहे हैं तो इसको सेलेक्ट करते हैं, प्लस आंसर फादर नेम को लेना है तो फादर नेम तक सेलेक्ट करते हैं, कामा फादर नेम को रोल नंबर को देना होता है तो एक दो तीन चार पाँच, रोल नंबर पाँच आता है तो रोल नंबर पाँच लिखते हैं, कामा उसका एग्जैक्ट मैच कराते हैं, टैब लगाते हैं, एंटर दबाते हैं। इस तरीके से आप देखते हैं तो यहाँ पर आपकी फादर नेम आ गई। अब जब भी वैल्यू अगर आप चेंज करते हैं, चार लिखते हैं एंटर, तो चार पर देखते हैं तो आशीष और शिव जी आ गया, आशीष शिव जी। तो दोस्तों ये आपकी HLookup और VLookup और लुक Lookup इस तरीके से तीनों फंक्शन आपके वर्क करते हैं। अगर दोस्तों हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। इसी के साथ साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद।